हेलो दोस्तों, PST CL की वेकेंसी आ गई है, तो इससे जोड़ी सारी जानकारी जैसे की क्वालिफिकेशन, एजिबिल्टी करेटेरिया से लेकर सेलेक्शन प्रोसेस और सेलरी तक के सबी कुछ डिटेल में जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखें, तो बिना टाइम गवाए इस वीडियो को सुरू करते हैं, हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, आप देख सकते हैं, PST CL यानि के पंजाब स्टेट ट्रांस्मिशन कॉर्परेशन लिम्टेट के रिकूट में नोटिफिकेशन रिलीज हो चुके हैं, जिसमें टोटल फाइ सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी इस चैनल सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबादें, जिससे के मेरे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आपसे कोई भी अप्डेट मिसे ना हो, अगर हम इसके इम्पॉर्ट आप देख सकते हैं, आर्किटेट के लिए वन वेकेंसी है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जिसमें मागी गई है, वो है अगर आपने डिप्लोमा इन आर्किटेक्चर किया हुआ है, प्लस आपके पास पांच साल का एक्स्पिडियेंस है, तो आप इसके लिए अप्लाइ कर सकते हैं, नेक्ट पोस्ट है, असिस्टेंट लाइनमेन की, इसमें टोटल 350 वेकेंसी है, अगर आप 10 पास हैं और आ आपने Electrician Environment Rate से ITI किया हुआ है तो आप इसके लिए Apply कर सकते हैं Next Post है ASSA यानि कि Assistant Sub Station Attendant Post की अगर आपने 10th Plus Electrician Environment Rate से ITI किया हुआ है तो आप इसके लिए Apply कर सकते हैं इसमें Total 150 Vacancies है अगर आप को इसके regarding कोई दूसरी जानकारी चाहिए तो आप मुझे Comment Section में Comment करके पूछ सकते हैं मैंने Description में इस Official Notification की प्लस Apply करने की Link दे दी है आप directly वहां से भी इसे Check करके Apply कर सकते हैं अगर हम इसके Age Limit की बात करें तो आप देख सकते हैं Architect Post के लिए 20 से लेकर 37 Year के अगर आप बीच में हैं वह Online Test के Recordingly होगा आप उसके एसाब से Check करके Apply कर सकते हैं